हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dharender singh। आज के इस वीडियो में हम organisational behaviour का समझने वाले हैं OB models और फाउंडेशंस ऑफ individual behaviour. ये यूनिट वन है। ये आपकी जो प्लेलिस्ट है ये डीयू और जो आपका एस ओ एल डी यू है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। खासकर दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो bcom कर रहे हैं वहाँ पर ये जो सब्जेक्ट है स्पेशली उनके लिए वीडियो है। बट ऐसा नहीं है कि अगर आपकी कोई और यूनिवर्सिटी है तो आपके लिए हेल्पफुल नहीं है। अगर आपका भाई टॉपिक है वहाँ पर तो वहाँ पर उसके लिए भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो बस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। इस वीडियो के अगर आपको नोट्स चाहिए तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में जो मैं आपको स्लाइड दिखाने वाला हूँ पीपीटी की, उसकी मैंने पीडीएफ नीचे डाल दी है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप नोट्स को वो डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि OB model है क्या, OB model होता क्या है। तो organisational behaviour में हम क्या करते हैं, हम इंडिविजुअल की human behaviour की स्टडी करते हैं, बट उसको, उसके कई सारे मॉडल है, उसके कई सारे मॉडल है। मॉडल ये दिखाते हैं कि रिलेशनशिप बताते हैं कि जो हमारे कंपनी में एम्प्लॉयज है उनका क्या रिलेशनशिप है ऑर्गेनाइजेशन के साथ। वो भी आपको पता है तीन लेवल पर स्टडी होता है, इंडिविजुअल, ग्रुप, ऑर्गेनाइजेशन। तो एम्प्लॉयज का रिलेशन क्या होगा कंपनी में, इंडिविजुअल लेवल पे, ग्रुप लेवल पे, ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे, उस रिलेशनशिप को जब बनाते हैं वो OB model के अंदर होता है। ठीक है, तो ऑर्गेनाइजेशन मॉडल में ये रिफ्लेक्ट करता है कि ओवरऑल बिहेवियर क्या होगा मैनेजमेंट और पीपल का, यानी कि मैनेजमेंट और पीपल आपस में कैसे उनका बिहेवियर होगा वो OB model में डिटरमाइन होता है। OB model में ये डिटरमाइन होता है कि एम्प्लॉयज और मैनेजमेंट आपस में कैसे इंटरेक्ट करेंगे। ठीक है, तो कई सारे मॉडल है। देखो ये सबसे पहला मॉडल समझते हैं Feudal model. कई सारे OB model बनाए गए हैं, उसमें सबसे पहला है Feudal model. Feudal model में बेसिकली एम्प्लॉयज को बहुत ही नीचे नजर से देखा गया है कि एम्प्लॉयज बहुत ही इंफीरियर है कंपनी के अंदर, तो उनको काम, उनका काम जो है वो कंपनी में बहुत ही कम वैल्यू दी गई है उस काम की। यानी कि वो कह रहा है कि जितने भी डिसीजन लिए जाएँगे, जितने भी एक्शन लिए जाएँगे, लोगों के डिसीजन को कंसिडर नहीं करा जाएगा। इस थ्योरी को बेसिकली थ्योरी एक्स बोलते हैं, जिसमें सारे action, policy, rule high priority पे दिए जाएँगे और ह्यूमन बीइंग को सुपीरियर कैटेगरी में देखा जाएगा। ठीक है ना, मतलब कि सबसे ज्यादा पॉलिसी रूल जो बनाए गए हैं ना उस पर ध्यान दिया जाएगा। लोग क्या सोचते हैं, लोग क्या चाहते हैं, उनको तो मद्देनजर रखा ही नहीं जाएगा।
तो ये प्रॉब्लम है इसमें, ठीक है। और इसके अंदर मोटिवेशन बनाने के लिए हम पैसे का इस्तेमाल करते हैं, मनी का इस्तेमाल करते हैं, रिट्रेचमेंट का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि उनको डर डर का माहौल बनाते हैं उनके लिए, या फिर पैसा कि भैया अगर आप अच्छा काम करोगे तो आपको पैसा मिलेगा, तो इसलिए वो पैसे के हिसाब से फिर काम करेंगे। ये मॉडल जो है बहुत ज़्यादा फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन को फोकस करता है, यानी कि लोगों की चाहतों को बहुत कंसिडर नहीं करा जाता है इसके अंदर। इसमें सिर्फ रूल्स रेगुलेशन पर फोकस करा जाता है कि कंपनी के नियम कानून को फॉलो करो, लोग क्या चाहते हैं उसको भूल जाओ। अगला है autocratic model. Autocratic model autocratic model में बेसिकली अथॉरिटी के बारे में बताया गया है कि जिसकी ज़्यादा पावर होगी उसको ज़्यादा कंसिडर करा जाएगा। पावर के बारे में बताया गया इसमें। इसमें कहा गया है कि भैया ऐसा मॉडल बनाओ जो कि पावर के ऊपर डिपेंड हो, फॉर्मल अथॉरिटी के ऊपर डिपेंड हो, यानी कि जो लोअर लेवल एम्प्लॉय है उनको, उनके पास कंट्रोल कम होगा, अपर लेवल अथॉरिटी पे ज़्यादा होगा। यानी कि जो टॉप मैनेजर बैठे हैं, टॉप लेवल पे बैठे हैं, उनके पास अथॉरिटी ज़्यादा होगी, उनकी वैल्यू ज़्यादा होगी कंपनी के अंदर, और जो छोटे लेवल पे लोग हैं उनकी वैल्यू कम होगी। तो सारे डिसीजन इसमें कौन लेता है? हायर लेवल अथॉरिटी लेता है। बेसिक प्रिंसिपल यही है कि जो कंपनी के मालिक है उनके पास ज़्यादा एक्सपर्टीज होती है तो वो ज़्यादा डिसीजन लेते हैं, लेकिन लोअर लेवल एम्प्लॉयज के पास स्किल कम होती है। तो Autocratic मॉडल में पावर जिसके पास ज़्यादा होगी वो डिसीजन ज़्यादा लेगा। अगला होता है कस्टडियल मॉडल। कस्टोडियल मॉडल, ये मॉडल बेसिकली इकोनॉमिक रिसोर्सेज के ऊपर है कि आपके पास पैसा कितना है उसके ऊपर डिटरमाइन होगा मॉडल कैसा बनेगा। कि अगर इकोनॉमिक रिसोर्सेज का ही सारा खेल है, यानी कि कंपनी में पैसे को ज़्यादा मद्देनजर रखा जाएगा कि एम्प्लॉयज जितने भी हमारे कंपनी है, कंपनी में एम्प्लॉयज है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड करा जाए, उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करा जाए, उनको अच्छी कार दी जाए, ठीक है ना, उनको मेडिकल केयर दिया जाए, क्योंकि वो जितना ज़्यादा उसको सिक्योरिटी दोगे, उतना जितना ज़्यादा उसको पैसे संबंधित कोई चीज़ें दोगे, उतना ज़्यादा वो अच्छे से काम करेगा। तो ये कहता है कि जिसके पास ज़्यादा पैसा है तो ये मॉडल अडॉप्ट करना चाहिए, जिसमें कंपनी को उनको रिवॉर्ड देना चाहिए एम्प्लॉयज़ को, कंपनी को हेल्थ केयर फैसिलिटी देनी चाहिए, कॉर्पोरेट कार दो, जिससे एम्प्लॉयज अच्छे से काम करे। तो ये थोड़ा सा एम्प्लॉयज़ के फेवर में है। ये कहता है कि जिसके पास ज़्यादा इकोनॉमिक रिसोर्सेज है उसको ज़्यादा बेनिफिट देना चाहिए एम्प्लॉयज़ को, ठीक है, ये वो कहता है। अगला हमारा बात करते हैं supportive मॉडल। Supportive तो बेसिकली ये मॉडल एम्प्लॉयज के लिए बना हुआ है स्पेशली कि भैया एम्प्लॉयज को सब, एम्प्लॉयज का सपोर्ट लो, कोई भी डिसीजन लेना है एम्प्लॉयज को शामिल करो, एम्प्लॉयज की पार्टिसिपेशन होनी चाहिए। तो ये लीडरशिप के ऊपर है कि भैया एक अच्छा लीडरशिप तभी होगी जब एम्प्लॉयज को साथ लिया जाएगा। तो ये मॉडल एम्प्लॉयज को हेल्प करता है अपनी परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए, लर्निंग बढ़ाने के लिए।
क्योंकि ये लीडरशिप के ऊपर बेस है। पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़्यादा फॉलो करती है इसको, गवर्नमेंट कंपनी बहुत फॉलो करती है, ठीक है। ये मॉडल जॉब सेटिस्फेक्शन देता है एम्प्लॉयज़ को, एम्प्लॉयज़ के फ्रेंडली रिलेशनशिप बनते हैं, सुपीरियर सबॉर्डिनेट के बीच में अच्छा रिलेशनशिप बनता है, उनकी साइकोलॉजिकल नीड पूरी होती है, समझ गए बात को। तो ये बहुत बढ़िया मॉडल है, एम्प्लॉयज़ को हेल्प करता है और एम्प्लॉयज़ को परफॉर्मेंस बढ़ाने में हेल्प करता है। अगला है collegial model. Collegial model basically supportive model का एक्सटेंशन है, उसके आगे की बात करता है। कॉलेजियल जो वर्ड बना है उसका मतलब होता है डिफरेंट इंडिविजुअल जो एक ही गोल के लिए काम कर रहे हैं। यानी कॉलेजियल मॉडल बेसिकली क्या है कि जब हम सब इंडिविजुअल को एक कॉमन गोल की तरफ लगा देते हैं कि सारे लोग एक ही डायरेक्शन में काम करें, एक टीम वर्क होना चाहिए, तो वो कॉलेजियल मॉडल में आता है। इसमें तो सपोर्ट की बात बात कर रहे थे सपोर्टिंग में, लेकिन इसमें पूरा का पूरा टीम वर्क की बात करते हैं। यानी कि जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनको अपना जॉब रोल पता हो, उनका सेटिस्फाई, और सारे लोग अपने कंपनी की गोल को अचीव करने में लग जाए। सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि मुझे बहुत अच्छे से कंपनी का गोल अचीव करना है। मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एम्प्लॉयज को अच्छा वर्किंग एनवायरनमेंट दो, हेल्दी प्लेस, वर्किंग प्लेस दो, जिससे सारे लोग अच्छे से काम कर सके, ठीक है ना। तो कॉलेजियल मॉडल बात करता है रिसर्च और डेवलपमेंट की बात करता है कि नई नई रिसर्च करो, मार्केटिंग टीम बनाओ, टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करो, जिससे लोग, सभी लोग एक ही डायरेक्शन में काम करें। उसके बाद बात करते हैं human values, human value model. Human value model में आपको नाम समझ में आ रहा है कि ये ज्यादा इंपॉर्टेंस आपको ह्यूमन वैल्यूज पे देता है, यानी कि ये ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है कि बिल्कुल अपोजिट है ये। जो Feudal model में पढ़ा था ना कि Feudal model में कह रहा था कि एम्प्लॉयज की भावनाओं को भूल जाओ, इसमें ह्यूमन वैल्यू को इंपॉर्टेंस दिया जाएगी। भाई पैसे से ज्यादा इंपॉर्टेंट है एम्प्लॉयज क्या चाहते हैं, एम्प्लॉयज की वैल्यूज क्या है, एम्प्लॉयज की जरूरतें क्या है, एम्प्लॉयज कंपनी में क्या चाहता है, एम्प्लॉयज पे सारा फोकस करा जाएगा। एम्प्लॉयज क्या चाहता है, साइकोलॉजिकल नीड क्या है उसकी, उसकी सोशल नीड क्या है, वो चाहता है मैं दोस्त बनाऊं, वो चाहता है कि मेरे रिस्पेक्ट हो, वो चाहता है कि मेरी कंपनी में इज्जत हो, समझ गए। अब बात करते हैं लास्ट मॉडल जिसका नाम है contingency model. Contingency model complex model है बहुत। ये बेसिकली मानता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर है बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, अलग अलग बिहेवियर से बना हुआ है, इंडिविजुअल, ग्रुप, स्ट्रक्चर के बिहेवियर से बना हुआ है। तो ये मॉडल जो है अलग अलग एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन के चैलेंजेस को पूरा करता है। ये मॉडल को थ्योरी जेड का मॉडल किया गया, यानी कि कंटीजेंसी मॉडल में हम सारे मॉडल इस्तेमाल करते हैं, इसको हाइब्रिड मॉडल बोलते हैं। यानी कि इसमें हम ह्यूमन वैल्यू को भी फोकस करेंगे, इसमें हम ऑर्गेनाइजेशन गोल को भी फोकस करेंगे, इसमें हम रूल्स रेगुलेशन को फॉलो फॉलो करेंगे, सब कुछ सब कुछ डाल दिया इसके अंदर। तो कंटीजेंसी मॉडल में सब कुछ डाल दिया।
इसलिए उसको कॉम्प्लेक्स मॉडल बोला गया, ठीक है। ये कॉन्टिजेंसी मॉडल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को प्रमोशन में long term employment opportunity provide करता है एम्प्लॉयज के लिए। एम्प्लॉयज को बहुत मदद करता है ये कि एम्प्लॉयज लॉन्ग टर्म में कंपनी में आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि इसमें हर चीज पे फोकस करा गया है ऑर्गेनाइजेशन में, इंडिविजुअल लेवल पे भी, ग्रुप पे भी, स्ट्रक्चर पे भी। समझ गए? तो ये होता है। अब बात करते हैं हमारा last topic, individual behaviour. That is individual behaviour. What is individual behaviour? तो देखो individual behaviour होता क्या है कि हमारे कंपनी में अलग-अलग इंडिविजुअल अलग-अलग तरीके से बिहेव करते हैं इन्वायरमेंट में, है ना। हर एक की अलग-अलग पर्सनैलिटी होती है, कोई दो इंडिविजुअल एक जैसा बिहेव नहीं करता। अगर मैं उसको एक ही कंपनी में दो लोग हैं तो एक बहुत खुश होगा काम से, एक नहीं होगा। तो फर्क क्या होता है individual behaviour का। Individual behaviour तीन फैक्टर से इफेक्ट होता है, पर्सनल, इन्वायरमेंटल और ऑर्गेनाइजेशनल। अगर हम पर्सनल फैक्टर की बात करी जाए तो पहला होता है बायोलॉजिकल फैक्टर, जैसे कि उसका एज क्या है, उसके जेंडर क्या है, उसकी एबिलिटी क्या है, उसका मैरिटल स्टेटस क्या है। जैसे कि आप अगर बात करें एक एक करके, फिजिकल स्ट्रक्चर यानी कि उसकी हाइट, स्किन, विजन, वेट। कई बार आपको लगता है कि यार मेरे हाइट छोटी है तो मेरा कंपनी में इज्जत नहीं है, मेरी, मेरा नोज की शेप सही नहीं है, मेरा वेट ज़्यादा है, उस चक्कर में कई बार आप काम नहीं कर पाते। एज का फैक्टर होता है, कई बार आपको लगता है कि आपकी एज ज़्यादा है तो आपको सेटिस्फेक्शन नहीं होगा ज़्यादा, कि जिसकी एज ज़्यादा है उसको, उसको मोटिवेशन कम होता है, उसके अंदर, उसके अंदर इनोवेशन नहीं होती, उसके अंदर रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी नहीं होती। तो इसलिए ज़्यादा कह रहा है कि ज़्यादा जब, जब लोग बूढ़े ज़्यादा होते हैं वो लोग रिस्क लेना पसंद नहीं करते। जेंडर के ऊपर बात होती है, कई बार फीमेल को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। एबिलिटी के ऊपर बात होती है, कई बार जिसके बंदे के अंदर एबिलिटी होती है तो वो जॉब में ज़्यादा खुश रहेगा। इंटेलेक्चुअल एबिलिटी होती है, माइंड में टास्क परफॉर्म करने, फिजिकल एबिलिटी होती है, स्टेमिना वगैरह, उसकी बात कर रहा है। मैरिटल स्टेटस, जो शादीशुदा नहीं है कई बार वो ज़्यादा अच्छे से काम कर पाता है, समझ गए। दूसरा होता है लर्न करेक्टरिस्टिक्स। पर्सनल में, पर्सनल में दो चीजें होती है, बायोलॉजिकल और लर्न। बायोलॉजिकल मतलब जो आपके हाथ में नहीं है, लर्न का मतलब जो सीखी जा सकती है। जैसे कि पर्सनैलिटी, आपकी पर्सनैलिटी जो बनी है बाहर से, वो भी बड़ा डिपेंड, डिटरमाइन करेगा कि आपको काम करना पसंद है कि नहीं। परसेप्शन, आपको देखने का नजरिया, अगर आपका नेगेटिव एटीट्यूड है तो आप कंपनी में नहीं काम कर पाओगे ढंग कहीं भी, भी। एटीट्यूड, आप कैसे देखते हो लोगों को, किस तरीके से देखते हो, आपका एटीट्यूड पॉजिटिव नहीं है तो आप कंपनी में काम ढंग से नहीं कर पाओगे। तो वैल्यू, यानी कि क्या सही है आपके लिए, क्या गलत है। अगर आपको लगता है ये कंपनी गलत है तो भैया काम ही नहीं कर सकते कंपनी में, समझ गए। Environmental factor भी तो होते हैं बहुत सारे।
Environmental factor होता है जो बाहर की चीजें हैं, बाहर की जो चीजें हैं कई बार वो आपको बहुत इफेक्ट डालती है। जैसे कि इकोनॉमिक फैक्टर, भाई आपके पास पैसे वाले, यानी कि बाहर का इन्वायरमेंट कैसा है, यानी कि बाहर मंदी चल रही है, बाहर एम्प्लॉयमेंट लेवल नहीं है, मान लो जॉब ही नहीं मिल रही आपको, या फिर आपको सैलरी अच्छी नहीं मिल रही, देश में महँगाई हो रखी है, टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट सही नहीं हो रहा, मतलब बाहर की जो चीजें है, इकोनॉमिक फैक्टर मतलब इकोनॉमी, इकोनॉमी में क्या चल रहा है उससे रिलेटेड भी आपको इफेक्ट डालते हैं कई बार। अगर जॉब नहीं मिलेगी तो आप परेशान हो जाओगे। सोशो कल्चर मतलब आपका फैमिली मेंबर, आपके फ्रेंड, आपके आपके कलीग्स, वो भी आपको इफेक्ट डालते हैं। अगर आपके दोस्त अच्छे नहीं होंगे तो भी आपको दिक्कत हो जाएगी बहुत तगड़े। पॉलिटिकल, आपकी अगर गवर्नमेंट बदली जा रही है, गवर्नमेंट स्टेबल नहीं है, तो पॉलिसी बदलती रहेगी गवर्नमेंट की फिर, और आपको इफेक्ट डालेगी, क्योंकि फिर कंपनी में कई बार अगर गवर्नमेंट पॉलिसी तो कंपनी कई बार क्या करेगी, एकदम सैलरी गिरा देगी, या कंपनी क्या करेगी, जॉब से निकालना स्टार्ट कर देगी लोगों को। लीगल एनवायरनमेंट होता है, लीगल सिस्टम कई बार इफेक्ट डाल देता है। अगर आपने कोई मान लो कोई लॉ है जो कि मेंबर से रिलेटेड है, जैसे मर्डर, मर्डर एक क्राइम है, सबके लिए अवेलेबल होगा, तो अगर आप लॉ को फॉलो नहीं करोगे तो भी आप फंस गए। अगर आप कंपनी में लॉस को फॉलो नहीं करोगे तो भी आपकी कंपनी सही से काम नहीं कर पाओगे आप। ऑर्गेनाइजेशन फैक्टर तीसरा होता है, ऑर्गेनाइजेशन कंपनी से रिलेटेड फैक्टर। पहला है पर्सनल, उससे उससे आपको इफेक्ट करता है बिहेवियर। दूसरा हमने पढ़ा इन्वायरमेंटल, बाहर की चीजें। अब है कंपनी के अंदर का एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या है, जैसे कि फिजिकल फैसिलिटी, कंपनी में आपका आपका साफ सफाई नहीं है, आपका वेंटिलेशन नहीं है, शोर मच रहा है, लाइट फैसिलिटी सही नहीं है, फर्निशिंग सही नहीं है, तो भी आपको दिक्कत आएगी काम करने में। ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर सही नहीं है, यानी कि सुपीरियर सबऑर्डिनेट रिलेशनशिप, आपको यही नहीं पता कि मेरा काम क्या है, आपको यही नहीं पता मेरी अथॉरिटी क्या है, आपको यही नहीं पता मुझे किसको काम करके क्या देना है। मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है, मैं एक कंपनी में काम कर रहा था तो मुझे क्लियर ही नहीं पता था कि भैया आज कंपनी में जाके करना क्या है। तो जब यही नहीं पता था तो मैं खुद कंफ्यूज होता था कि भाई करना क्या है आखिरकार, किसको मुझे काम करके देना है, मेरे ऊपर दो दो बॉस है। तो ये बहुत बड़ी दिक्कत थी। लीडरशिप, कोई आपको एडवाइस करने वाला सही नहीं, ये भी मेरे साथ प्रॉब्लम थी। कोई वहाँ पर एडवाइस करने के लिए नहीं था, कोई डायरेक्शन देने के लिए नहीं था, सीधा काम दे दिया मुझे। भाई कोई बताए तो सही कैसे काम करना है, कोई गाइड तो करे, कोई भी नहीं था। रिवॉर्ड सिस्टम, यही नहीं पता कि काम करके कोई फायदा होगा या नहीं होगा, कोई रिवॉर्ड सिस्टम प्रॉपर नहीं है। जैसे कि अगर मैंने इतना टारगेट अचीव किया तो भैया अगर मैंने ज्यादा किया तो मुझे ज्यादा रिवॉर्ड मिलना चाहिए, कम किया तो कम मिलना चाहिए। कोई सिस्टम ही नहीं है तो ये भी दिक्कत हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे समझ में आएगा। वीडियो को लाइक करिए अभी के अभी, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और आगे मिलती रहेगी video. Thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.